आनन्द धाम की ओर धर्म प्रसंग में महापुरुष स्वामी shivananda जी महाराज, अध्याय 20, श्री रामकृष्ण आश्रम बंबई, शुक्रवार 28 जनवरी 1927, पृष्ठ संख्या 82। एक सन्यासी महापुरुष महाराज से पूछते हैं, महाराज आपको महापुरुष नाम किसने दिया? महापुरुष महाराज उत्तर देते हैं, स्वामी जी मुझे महापुरुष कहकर पुकारते थे। सन्यासी, क्यों, क्या इसका कोई विशेष कारण है? महापुरुष महाराज, हाँ है। ठाकुर के समीप जब मैं आता जाता था तब बीच बीच में घर भी जाना पड़ता था। विवाह पहले ही हो गया था इसलिए, पर यह मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। किसी तरह नाक कान बंद कर भगवान का नाम लेते हुए रात बिता देता था। स्त्री बहुत रोती थी। तब ठाकुर को मैंने सब वृतांत कह सुनाया और अपने सब बंधन काट देने की प्रार्थना की। उन्होंने सब सुनकर मुझे क्रिया करना सिखा दिया और बोले, भय किस बात का, मैं जो हूँ, मेरा खूब स्मरण करना और यह क्रिया करना, तेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा। जा, एक कमरे में रहने पर भी तेरी कोई हानि नहीं होगी, बल्कि देखेगा ऐसा करने से तेरा वैराग्य और भी बढ़ जाएगा। ठाकुर ने राखाल महाराज को भी ऐसी ही एक क्रिया सिखा दी थी। ठाकुर के आदेश अनुसार क्रिया करने से किसी प्रकार का उपद्रव नहीं हुआ। एक दिन बातचीत के सिलसिले में यह बात स्वामी जी को मालूम हुई। यह जानकर वे बड़े आश्चर्यचकित हो बोले, क्या कहते हैं, यह तो महापुरुष का लक्षण है, आप तो महापुरुष हैं। बस उसी दिन से उन्होंने मुझे महापुरुष कहकर पुकारना आरंभ कर दिया और तब से सब लोग यही कहने लगे। पहले स्वामी जी मुझे तारक दादा कहा करते थे। एक दिन बलराम मंदिर में स्वामी जी ने मुझे महापुरुष कहकर बुलाया। यह सुनकर बाबूराम महाराज की मां ने कहा, यह क्या, महापुरुष तो पेड़ पर रहता है, ये कैसे महापुरुष हैं? तब स्वामी जी ने उन्हें समझाया, ये वैसे महापुरुष नहीं हैं, ये वास्तव में महापुरुष हैं। बाबूराम महाराज की मां यह सुनकर बहुत आनंदित हुई। ओम श्री राम कृष्ण अर्पणमस्तु।